सोयाबीन की पेराई अब सुधरने लगी है। मई महीने में इसकी पेराई में इजाफा हुआ है, जबकि अप्रैल में सोयाबीन की पेराई में गिरावट आई थी। चालू तेल वर्ष, अक्टूबर से सितंबर के पहले आठ महीने के दौरान भी सोयाबीन की पेराई अधिक रही। मई में सोया खली के निर्यात में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई। सोयाबीन उद्योग के प्रमुख संगठन soybean processors association of India के आंकड़ों के अनुसार तेल वर्ष 2023 से 24 के मई महीने में 9.50 लाख टन सोयाबीन की पेराई हुई, जो पिछली समान अवधि में हुई 8 लाख टन पेराई से करीब 19 फीसदी ज्यादा है। मई में अप्रैल के बराबर ही सोयाबीन की पेराई हुई, जबकि अप्रैल महीने में सालाना और मासिक आधार पर सोयाबीन की पेराई में गिरावट आई थी। मई में सोयाबीन की पेराई में सुधार देखने को मिला है। जानकारों के अनुसार सोयाबीन की पेराई बढ़ने की वजह सोया खली की मांग सुधरना है। चालू तेल वर्ष की अक्टूबर से मई अवधि में सोयाबीन की कुल पेराई में इजाफा हुआ है। सोपा के अनुसार अक्टूबर से मई अवधि में छियासी दशमलव पाँच शून्य लाख टन सोयाबीन की पेराई हो चुकी है, जो पिछली समान अवधि में हुई तिरासी दशमलव पाँच शून्य लाख टन पेराई से करीब तीन दशमलव पाँच शून्य फीसदी अधिक है। सोपा के मुताबिक चालू तेल वर्ष में 120 लाख टन सोयाबीन की पेराई होने का अनुमान है, जो पिछले तेल वर्ष में हुई 115 लाख टन पेराई से पाँच दशमलव सात पाँच फीसदी अधिक है। मई महीने के दौरान सोया खली के निर्यात में भी सुधार देखने को मिला, जबकि अप्रैल में इसके निर्यात में गिरावट दर्ज की गई थी। चालू तेल वर्ष के मई महीने में एक दशमलव एक आठ लाख टन सोया खली का निर्यात हुआ, जबकि पिछले साल मई में एक दशमलव एक छह लाख टन खली का निर्यात हुआ था। जाहिर है, मई में सोया खली के निर्यात में करीब दो फीसदी इजाफा हुआ है, जबकि अप्रैल महीने में सालाना आधार पर सोया खली का निर्यात बीस फीसदी घटा था। तेल वर्ष 2023 से 24 की अक्टूबर से मई अवधि में 16.41 लाख टन सोया खली का निर्यात हो चुका है, जो पिछली समान अवधि के 15.16 लाख टन निर्यात से करीब 8 फीसदी ज्यादा है। Bureau report, market times TV.